हेलो एब्रीवन हाँ जी जनाव आज के व्लोग की शुरुआ थोरी अलेमन एन हनी वोटर के साथ जो कि मैंने आज बनाते हुए नहीं दिखाया सिधा पीते हुए दिखा दिया अच्छा जी रात को ना बरतन नहीं दोयते भाहिया थोड़े लेट आय तो नोंने लेट खाना फिर सुबह सुबह बरतन दोने पड़े जो कि मुझे बहुत बुरा काम लगता है और आटा भी गूंद लिया था सबजी भी बना दी थी क्योंकि आज बहुत खास दिन था आज वेट मेरे पस जाओ परे मामा यहां देखो आमने पड़ा नहीं है पकड़ो भी हाई करो हाई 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 एफ 책 केस बनाना कर जा रहा हूं नानु ए घर जा रहे हमकेस नहीं है रहे पहले रामपूर जाना है और रामपूर में इसका अधार काड़ बन्वाना है और उसके बाद मुझे अपने सूट और सारी वहां से लेने हैं स्टिच करने के लिए और थोड़ी बहुत शॉपिंग भी करनी है क्योंकि मैंने बहुत सारे अपने ऐसे सूट डाल करके जो मुझे जो है वहां जाके उनको थोड़ी सी फिटिंग देनी है या किसी में लाइनि है तो उसके लिए मुझे शॉपिंग करनी है तुड़ा बहुत कपड़ा भी लेना है और केवी का बर्थडेए है तो केवी के लिए गिफ्ट लेना है कुछ तो उसके लिए रामपू जाना पड़ेगा पहले तो अभी हम निकले है घर से लट्सी कितने बच तक पहुंचते और कब तक घर पहुंचते हैं जणाब हम पहुंचे के शिमला डिस्टिक करस करके का पहुंचे नुनु का पहुंचे बबू का पहुंचे शिमला डिस्टिक तो अच्छा मुलो है इसना मैंगे वारा हाइव एच है ताम होगया है ओमाइग एक बजी चाहे है मुझा निद दिख दो आपर लिंच्ट्डाइम होगया है यह निर्सु की लोकेशन है भाई देखो कितने हर्याली हर्याली है लोकेश सबसे लिएन दूपाल पीपी पीपी इस majरी किया पीपीपी कि ऐसे ब rewards काव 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 कि अब भी पॉल ना पिर पॉल ना ने मतलब टाइम हो गया है एक और लंज का टाइम हो गया वूप तो मुझे भी लगने लगई थी वैसे पर अब रुक गये हम क्या खाने टिकी जाड़ गाते हैं टिकी जाड़ खने के रुक गया है मैं सूच रहे थी इसका मतलब है नो नरामपूर जाके खुछ निकलाना मुझे इसलिए यही रास्ते में इप्टा दिया आप तो यह देखिया हमा दुर्वी का धारकार बनाने के लिए आए थे आई सी आई सी आई बैंक में और वहां पर इसको बिठा के रपना बहुत डिफिकल्ट हो रहा था बैठी नहीं रहा था बिल्कुल भी नी फोन भी नहीं देख रहा था उस टाइंके तो फिर हम बजार के लिए निकल गए और इसका धारकार बनाने के बाद में कम से कम भी एक और घंटा वहीं पे लग गया हमारा फिर जल्दी जल्दी शॉपिंग की सारी जल्दी जल्दी टेलर से समान वगएरा लेखिया और यह रास्ते में सुई गया भी चारी आपीस आते आ मतलब यार वच्चों के साथ बहुत difficult होता है सिरिसली पहले तो इसका धारकार जहां पर बनाना भाना भाना पर इतना जाता टायम लग गया वहां पर बिचारी जो वह बनाना थो जिन्होंने अधार कार ना वह भी लंच पर गयी थी भाहर उसका भी चोटा बेबी यह तो मह ज़ादा और प्यास भी लग रही है अब पानी के बूटते लेके आगे आगे अब खाएंगे कुछ कहीं नहीं रूख पाएं तंगो रदा बहुत जादा है यह तो मैं टाइम जादा लगाया है मिन मिन काम किया अपने और निकला अब चलो अब देखते आगे क्या खाएंगे अब मुझे लेक्राइए खुद गुल गाप्य खारें वहां खड़े हों के पड़ता है अख लगारे मेरे लेक्राइए हाव सवीट मेरे शरारत क्यों पानी पिंगे पदने साल बाद गूल गपया रहेंगे पानी पिएएंगे वर्टा यह लगो आखरो आप क्या खाओगे बेटू केलो लो बेटे पानी प्लाउस को पानी नी पिया मिटाइस न परे खाया पूडी चोकलेट पानी पिना पानी प्यों बच्छ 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 मुझे जितना मैंने 65 अपना वजण क hass गेँ आ वोलई बहुत में सिर्फ ने मुझें खाया और झालें था यह तो मैंने कनफर्म कर लिया यह पिसली बार मैं तीन किलो बढ़ा के यह ती 15 दिन में तो इस बार पता नहीं कितने किलो बढ़ा के जाओंगी बट तो आई विल ट्राइक इस बार ऐसी गलती नहीं करूं आज का जो खाया वह सारा यह रहाए से होता है देखो गुलकपे मैं बहुत बुरे हाल हुए थे क्योंकि वहां तो बरफबारी पड़ी थी और कीचल वगएरा होगा रास्ते में तो बहुत बुरे हाल हुए थे गाड़ी के तो फिर यहां पर वशिंग करवा के फिर निकले हम घर के लिए हलो जनाब पहुंचने वाले हम पांच बच ओ माइगाड पॉनेचे हो गया और दूबू ने फन पॉप खाया अभी अभी अब हम पहुंचने वाले है बीस मिनट में पहुंच आएंगे बहुंच आएंगे अब बांडरी शुरू होगी अपनी हांची जनाब तो यह हम घर पहुंच गया है क्योंकि हम ना अंधेरे अंधेरे में पहुंचे तो मैं आते टाइम व्लोग नहीं बना पाई क्योंकि अंधेरा है था भार उसके बाद यह किचन में अंदर सी मोनी की वी दूबी सारे खेल रहे हैं कि खेलने तो इसको वेट है आउच जू मामी टी के पास आ रहे हैं आउच जू अब तो टाइम होगया नौ बी सो गया अभी मैं डिनर करके आई हूं बाक्योंने अभी डिनर ने किया क्योंकि मेरी तो टाइमिंग हो रही थी और मुझे भूख भी लगने लगी थी तो अब आगे कमरे में हम सोने के लिए हाँ जी जनाब तो यह वाली क्लिक मैं दिन के अगले दिन बना के पिछली वाली वीडियो में यह आड़ाउन कर रही हूं यहां देखिए दुरूवी सो गया है और बारा बच गया है मैंने मॉनिंग में ब्रिक्फास्ट किया था 9.30 के करीब किया था I will try कि मैं intermittent fasting continue रख हूं यहां पर भी क्योंकि मैंने चाहते हूं मैं फिर से 70 kg होके जाऊं यहां से तो क्या कहते है बारा एक बचे के करीब मैं अपना lunch करूँगी उसमें मैं दलिया ही खाऊंगी और उसके बाद आज दुरूवी को नहलाया भी नहीं सुबा से खेली जा रहा था KVC मोनिंग के साथ सुबा से खेल रहा था खेल रहा था और इतना जादा ठक गया था खेलने यह वाली वीडियो के बाद में आपको जो next वीडियो मिलेगी वो मेरी intermittent fasting की जो मेरी schedule चल रहा है उसी की पहली वीडियो जो मैंने घर पे बना के रखिया वही आपको continue में मिलेगी day 4 वाली वीडियो तो आप अभी व्लॉग यह वाला enjoy कर लो मेरे माय के वाला कल आपको फेस intermittent fasting वाला व्लॉग देखने को मिल जाएगा ओके तो यह वीडियो यहीं पर खतम कर रही हूं अपना ध्यान रखे स्वस्त रहें मस्त रहें वियस्त रहें बाई बाई